सो वेलकम गाइस. तो स्टूडेंट्स आगे हम अपना जो चैप्टर पी वाई क्यू हमारी सीरीज चल रही है jee mains पे, तो अगला जो क्वेश्चन है रिलेशन चैप्टर पे वो 2020 में आपसे पूछा गया है। देखिए क्या कह रहा है कि हमें एक रिलेशन डिफाइन किया गया है, कहाँ पे, on a set of integers, मतलब एक्स और वाई आपके दो इंटीजर होने चाहिए, और ये तब रिलेट करेंगे जब x square plus three y square less than equal to होगा एट पे। और उसने हमारे से पूछा क्या है, डोमेन पूछी है आर इनवर्स की। तो बेसिकली हमारे को फाइंड क्या करना है, डोमेन फाइंड करनी है किसकी, आर इनवर्स की। तो बेसिकली डोमेन जो है आर इनवर्स की डोमेन का मतलब क्या होता है, ये बेसिकली उसने इनडायरेक्टली हमारे से पूछी क्या है, रेंज पूछी है, that is range of R. तो बेसिकली उसने हमारे से रेंज पूछी है आर की। तो अब देखिए, अब अगर आप ऑप्शंस के थ्रू इसको क्वेश्चन को करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा कम टाइम लगेगा। अगर आप इसके सारे के सारे एलिमेंट्स निकालेंगे तो हो सकता है कि आपको टाइम ज़्यादा लगे। तो पहले मैं आपको शॉर्ट ट्रिक से बताता हूँ कि इसको ऑप्शन से कैसे सोल्व किया जाए, है ना। तो ऑप्शंस में देखिए, यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर है वाई स्क्वायर है ये सिमेट्रिक है, मतलब कि पॉजिटिव नेगेटिव दोनों पॉइंट्स आएंगे। तो सबसे पहले मैं ऑप्शन चेक करता हूँ। ऑप्शन में मेरे को दिख रहा है कि maximum 0 1 2 minus one and minus two आ रहा है ना। तो इसके लिए मैं रेंज चेक करने के लिए सबसे पहले y को 0 पुट कर देता हूँ। अगर y is equal to 0 के कॉरस्पॉन्डिंग मेरे को x का भी एलिमेंट मिलता है तो पक्का ये होगा। तो देखिए y को मैंने यहाँ पे 0 पुट किया तो यहाँ पे x square less than equal to eight आ जाएगा और यहाँ से मेरे को एक एलिमेंट पक्का मिल जाएगा, that is which is x is equal to 0। तो मतलब y is equal to 0 उसकी रेंज में पक्का होगा। फिर मैं पुट करता हूँ y is equal to positive negative 1, चाहे आप 1 पुट कीजिए चाहे माइनस वन, इस पर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो यहाँ पे मेरे पास मिल जाएगा x square plus three less than और इक्वल टू एट। तो मतलब कि यहाँ पे मेरे पास मिलेगा कि एक्स स्क्वायर की वैल्यू आपकी लेस देन और इक्वल टू होनी चाहिए 5 पे। तो यहाँ से फिर से मेरे को एक वैल्यू मिल गई, that is x is equal to 0। फिर आगे हम सब्सटीट्यूट करते हैं y is equal to plus minus two. तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग अगर हम देखें तो हमें क्या मिलेगा, x square plus two two is the four and four three is the twelve less than equal to eight. Means यहाँ से मिलने वाला है एक्स स्क्वायर लेस देन और इक्वल टू माइनस फोर। तो यहाँ से मेरे पास कोई भी सोल्यूशन नहीं मिलेगा। मतलब y जो है पॉजिटिव नेगेटिव 2 उसकी हमारे पास, अ, रेंज में नहीं आएंगे, तो सिर्फ और सिर्फ 0 और प्लस माइनस 1 ही उसकी रेंज में आएंगे। तो जिस ऑप्शन में आपको 2 और माइनस टू दिख रहा है तो उनको डिस्कार्ड कर दीजिए और ऑप्शन नंबर 3 आपका आ जाएगा, इसका सही आंसर आ जाएगा।
तो अगर आप इसको बेसिक से करना चाहते हो कि आपको पूरा का पूरा रिलेशन ही फाइंड करना है, तो वैसे भी मैं आपको करवा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, x की वैल्यूज़ लिखूँगा जो यहाँ से आएंगी, और यहाँ पे मैं लिखूँगा y की वैल्यूज़। देखिए जब x को मैं ज़ीरो पुट करूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा कि y square less than equal to eight upon three. तो ये वाई स्क्वायर आपका इससे लेस होना चाहिए। तो एट अपॉन थ्री को अगर आप अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेट करोगे तो वो आपका बनने वाला है टू पॉइंट समथिंग कुछ आएगा ये, ठीक है। दैट इज़ वाई स्क्वायर की value less than equal to two से कम आनी चाहिए, टू पॉइंट समथिंग के। तो और इंटीजर पूछा है तो यहाँ पे हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक सोल्यूशन आएगा, y is equal to zero आएगा, एक वाई वन आ जाएगा और यहाँ से y की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी। फिर आप x को वन पुट कर दीजिए, प्लस माइनस वन है ना। अब x को अगर आप प्लस माइनस वन लेंगे तो यहाँ से मेरे पास वाई स्क्वेयर की जो वैल्यू है वो लेस देन इक्वल टू हो जाएगी यहाँ पे वन, तो वो बन जाएगा सेवन बाई थ्री। तो ये भी टू से कम आएगा, तो टू से कम आएगा तो फिर से y की वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो, एक आपको वन देगा और यहाँ से एक माइनस वन देगा। फिर आप x को पुट कर दीजिए प्लस माइनस टू। अगर आप x को प्लस माइनस टू पुट करेंगे तो यहाँ पे टू टू ज़ा फोर और यहाँ पे बन जाएगा मेरे पास एट माइनस फोर, तो वाई स्क्वायर आपका बन जाएगा four upon three, that is y square is less than equal to four upon three. तो ये भी वैल्यू जो है इंटीजर के केसेस में अब एक से कम रहेगी, तो यहाँ से भी इसका ज़ीरो वन और माइनस वन आंसर आएगा। फिर आप यहाँ पे पुट करेंगे प्लस माइनस थ्री, तो जब मैं प्लस माइनस थ्री पुट करूँगा तो यहाँ पे नाइन आ जाएगा और वाई स्क्वायर की वैल्यू जो है आपके पास वो यहाँ से लेस देन इक्वल टू आ जानी है माइनस ये आपका थ्री थ्री ज़ा nine, eight minus that is minus one upon three. तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको y की कोई भी वैल्यू नहीं मिलने वाली। तो मीन्स आपको यहाँ से आपका पूरा का पूरा रिलेशन डिफाइंड हो जाएगा। इसमें एलिमेंट्स कैसे रहेंगे, zero comma zero, zero comma one, zero comma minus one, फिर उसी तरह से one comma zero, one comma one, one comma minus one, फिर minus one comma zero, minus one comma one, minus one comma minus one, फिर वैसे ही two comma zero, two comma one and two comma minus one, फिर minus two comma zero, minus two comma one. तो देखिए इसकी जो आउटपुट में है सिर्फ और सिर्फ आपको ज़ीरो वन और माइनस वन ही मिलेगा, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक में से बताया था, तो दैट मीन्स इसका जो ऑप्शन आएगा वो ऑप्शन नंबर थ्री इसका आंसर आ जाएगा।